बैज़बॉल के अंदाज में इस श्रृंखला की हुई थी शुरुआत। एंड में आते आते हमने तो यही कहा, अरे बाज आ जाओ मेरे यार, थोड़ी सी तो थो ऑर्थोडॉक्स ट्रेडिशनल Cricket खेल लो। लेकिन England ने कहा ना, हमसे ना हो पाएगा, हम तो एक चार से हार के श्रृंखला हम संतुष्ट है क्योंकि पांच जीरो से तो बेहतर ही रिजल्ट है। I mean I won't argue with that. पर जब सीरीज हो जाती है समाप्त तो फिर करने को होती है बहुत सारी बात। uh, मैं सोच रहा हूं कि टॉप सिक्स परफॉर्मेंसेज निकालते हैं, top six performances from these five test matches, कर लेते हैं उसकी बात। Super Over में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। और ठीक है, मस्ती करने के लिए है ये कि वैसे बड़ा मुश्किल होता है। बहुत सारे ऐसे पहलू हैं इस टीम की, इस जीत में, जिसको आप कहेंगे वेल डन यार। सो थोड़ा सा टच अपॉन करता हूँ कि no Kohli, no Rahul for the four matches, no Mohammed Shami entire series, no Jadeja in one of the test matches. और फिर भी कुल मिला के जब आप अंत में पहुंचते हैं अपनी सबसे इनएक्सपीरियंस्ड इंडियन बैटिंग लाइनअप इन मेरे ख्याल से पिछले कुछ पंद्रह बीस सालों में, उससे आप ये श्रृंखला जीतते हैं। स्पिन के बलबूते पे नहीं, पर वहां पे फास्ट बॉलिंग का कंट्रीब्यूशन भी रहता है, पांच पांच डेब्यूटेंट्स रहते हैं, तो it is win जो मतलब आप सेवर करते हैं, कहते हैं क्या यार मजा आ गया, बहुत मजा आ गया। तो well done team India, extremely proud. और हमने वैसे जियो सिनेमा पे इस बार जो पूरा होम सीजन किया उसमें हमने बातों पे थोड़ा सा फोकस किया, so we spoke a lot, मतलब बहुत सारी गप्पे मारी हमने। प्लीज़ बताइएगा आपको कैसा लगा आ, हमारा coverage, do let us know. और आ, अब ज़रा वो लिस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं performances from the series itself. भाई कौन कौन सी वो उच्च श्रेणी की परफॉर्मेंसेज थी। देखिए नंबर एक पर नंबर एक पर मैंने रखा है जसप्रीत बुमराह को। जसप्रीत बुमराह की वो जो वाइजैक वाली परफॉर्मेंस थी उसको मैंने एब्सोल्युटली नंबर वन पे रखा है। क्यों? क्योंकि वो अलग थी यार, वो अद्भुत थी। वो आपके सामने वो पंद्रह दशमलव पांच ओवर का बॉलिंग स्पेल जिसमें छह विकेट चटका देना, एक एकदम सपाट पिच के ऊपर जहां आपकी गेंदबाजी एक्चुअली स्पिनर जो है थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं, वो उतना धार नहीं नजर आ रही है, वहां पे आके उस तरीके का प्रदर्शन करना। ओली पोप को जो बॉल डाली वो तो मतलब it's one for the keeps कि वो आपको कई सालों तक वो याद रखने वाली बात है। जिस तरीके से जो रूट को आउट किया, I mean was absolutely incredible. छह विकेट इन अ छोटा सा स्पेल, और फिर दूसरी इनिंग्स में भी टू बी फेयर अगर वो तीन विकेट ना चटकाते तो इतनी आसानी से मुकाबला भारत वो भी ना जीत पाता। तो I think in my opinion number one पे जो मैंने परफॉर्मेंस रखी है वो है जसप्रीत बुमराह की, कीपिंग इन माइंड की परिस्थितियां बहुत अलग हैं, यहाँ फास्ट बॉलर के लिए उतनी मदद नहीं है और सामने एक टीम ऐसी है जो फास्ट बॉलिंग को बेहतर खेलती है। I mean that's what you you'd like to believe. भाई England है आखिरकार। और ये हुई मेरी नंबर वन परफॉर्मेंस।
नंबर टू पे मैंने वैसे एक्चुअली रखा है ओली पोप की परफॉर्मेंस को। बहुत ज़्यादा इंग्लिश परफॉर्मेंसेज नहीं है जिनको आप कहें वाओ, पर अब और ख़ासतौर से जब आप जीत जाते हैं श्रृंखला तो आप कहते हैं भाई छोड़ना उस परफॉर्मेंस को, आगे चलते हैं, पर अनफेयर होगा क्योंकि 190 की अगर आप लीड कंसीड करते हैं और फिर आके एक बंदा नियरली 200 रन की पारी खेलता है, 196 right, he was absolutely outstanding. वो स्वीप मारे, स्विच स्वीप मारे, रिवर्स स्वीप मारे, आई मीन उसने हिला दिया यार। वो कहते हैं शौक लगा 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 शौक लगा, वैसा लगा हमें पहले मैच में जिस प्रकार का उनका प्रदर्शन था, तो उस परफॉर्मेंस को that Ollie Pope knock number दो पे रख रहा हूँ। मतलब ये राइट अप there है। हालांकि ये बात भी बड़ी हैरानी की है कि श्रृंखला की शुरुआत आपने इतने धमाकेदार अंदाज में की और उसके बाद आपके बल्ले से रन ही नहीं निकले। ऐसा लगा कि वो किसी और ने पारी खेली थी और ये बाद में जो खेला है वो पोप का सिर्फ मुखौटा लगा के खेला है। I mean that was the kind of feeling you got. पर वो जो पारी है उसको तो आप बिल्कुल बिल्कुल भुला ही नहीं सकते। वो one of the best knocks हैं किसी भी ओवरसीज बैटर की भारत में आकर खेलते हुए इन टेस्ट Cricket. तो ओली पोप नंबर टू पे मैंने रखा है। नंबर तीन पे मैंने रखा है यशस्वी जायसवाल की दोहरे शतक की पारी जो वाइजैक में आई थी। अब क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? आ, क्योंकि वाइजैक में भी आपकी शुरुआत जो थी वो अच्छी नहीं हुई थी, आप लड़खड़ा रहे थे। इनफैक्ट दूसरे एंड से विकेट्स तो गिरते ही रहे थे, आ, पर यशस्वी जायसवाल 200 रन की पारी थी। इनफैक्ट उन्होंने दो दोहरे शतक जड़े। पूरे टूर्नामेंट, पूरी श्रृंखला में एक भी player of the match performance नहीं मिला। अंत में जाके जरूर जीतते हैं man of the series, player of the series award. पर वो जो 200 रन की पारी थी, पहला दोहरा शतक इनका, बहुत ही युवा test career of course which still is, पर 50% से ज़्यादा रन जो थे वो उस पारी में एक बंदे के बना देना, और वो छोटा सा बच्चा है, वो बीस इक्कीस बाईस साल का बच्चा है, I mean it was absolutely outstanding. तो uh, किसी भी दोहरे शतक को आप चुन सकते थे, पर मैंने चुना है uh, यशस्वी जायसवाल की उस uh, पारी को जो उन्होंने खेली, भैया आई मीन कमाल ही खेली वाइजैक में। चौथे स्थान पर मैंने रखा जड्डू के प्रदर्शन को इन राजकोट। देखिए वहां पे रोहित शर्मा भी हो सकते थे। रोहित शर्मा का एक्चुअली बहुत ऑनरेबल मेंशन बनता है क्योंकि 33 पे आप तीन थे, कप्तान 100 बनाता है। रांची के अंदर सेकंड इनिंग्स में 50 बड़े इंपॉर्टेंट थे, वो बनाता है। उसके बाद धर्मशाला में डेफिनेटली 100 बनाता है। पर जाडेजा ऑन that day और rather on the entire test match, तो वहां पर रविंद्र जाडेजा पंजा खोलते हैं बाद में तैंतीस पे तीन पर बैटिंग एक तरफ से अगर रोहित कर रहे थे तो साथ में रविंद्र जाडेजा भी थे। तो रविंद्र जाडेजा का राजकोट का राजा वाला जो प्रदर्शन था, I think exceptional था, बड़ा सबलाइम था, और उसने भारत को इंपॉर्टेंट टेस्ट मैच, क्योंकि एक सपाट पिच पे 200 रन का डेफिसिट था सिर्फ England के सामने और आठ विकेट हाथ में थे। वहां से मतलब ऑफ कोर्स वो डीरेल होते हैं, उसमें बाकी खिलाड़ियों का भी हाथ रहा, साथ रहा, पर Player of the match performance उन्हीं की थी एंड uh, मैंने रख दिया है रविंद्र जाडेजा को, मैंने उस परफॉर्मेंस को मैंने रखा है at number four in this 5-match series. At number five I got Dhruv Jurel. अब यहाँ पे एक्चुअली शुभमन गिल की बात करनी ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि जब श्रृंखला शुरू हुई तो दबाव बहुत ज़्यादा था, पर उसके बाद वाइजैग की दूसरी पारी में शतक जड़ना, उसके बाद रांची में वो बड़ी धीमी पारी खेलना और फूक फूक के कदम रखना सेकंड इनिंग्स, धर्मशाला में फिर एक और सौ जड़ देना, एक जगह वो राजकोट में नाइन्टीज़ में आउट हो गए थे, रन आउट हो गए बेचारे, पर जिस तरीके का उनका प्रदर्शन रहा और जिस जगह से आ रहे थे, सी कई बार होता है कि आप एक, एक ऐसे स्थान से शुरू करते हैं जहां से आपको लगता है कि यार फंस तो नहीं जाएगा, पर वहां से मतलब कमाल प्रदर्शन उन्होंने किया। लेकिन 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 आ, मैं ध्रुव जुरेल की तरफ जा रहा हूँ। क्यों जा रहा हूँ? क्योंकि रांची में वो जो पारी खेली उन्होंने नब्बे रन की, देखिए अगर वो पारी ना आती तो आप दो दो की बराबरी पे खड़े होते, और अगर दो दो की बराबरी पे आप खड़े होते तो फिर धर्मशाला में किसने देखा था और क्या सोचा था। आ, तो ध्रुव जुरेल की जो पारी थी, जो टेल के साथ बैटिंग की, फास्ट बॉलिंग को भी अच्छे से चलाया, खूब बड़े बड़े शॉट भी लगाए, and I think second innings में भी उनका योगदान बड़ा ही बहुमूल्य था। तो ध्रुव जुरेल के उस player of the match performance, जिस तरीके से वो बड़ा कमाल का खेले, उनको मैंने नंबर पाँच पे रखा, फिफ्थ। मतलब अग्री कर रहे हो नहीं कर रहे हो बता देना साथ में। Last but not the least Kuldeep Yadav, Dharamshala पहला दिन, धर्मशाला पहला दिन जिस तरीके से उन्होंने गेंदबाजी की यार, I mean he was absolutely exceptional. See wicket इस मैच में नौ विकेट लिए, हालांकि रविचंद्रन अश्विन, और यहाँ उनकी बात करनी चाहिए, आ, उनकी करनी चाहिए क्योंकि हाईएस्ट विकेट टेकर हैं। बात तो टॉम हार्टली करनी चाहिए जो हाईएस्ट विकेट टेकर England की तरफ से रहे और रन्स भी उन्होंने खूब बनाए। आ, पर मैं जा रहा हूँ ना अश्विन के साथ ना टॉम हार्टली के साथ, I am going with Kuldeep, क्योंकि कुलदीप यादव की जो पहले दिन का प्रदर्शन था, देखिए पंजे खुलते हैं, लेकिन पंजे पता कैसे खुलते हैं, टॉप के तीन या टॉप पाँच में से तीन एंड then tell पकड़ लो। लेकिन कुलदीप के जो पांच विकेट थे, टॉप छः में से पांच बैटर आउट करना, ये बहुत रेयर होता है, बहुत रेयर होता है कि कोई पंजा खोल दे और उसमें टेल का कोई योगदान ही ना हो। तो कुलदीप यादव के जिस तरीके से उन्होंने गेंदबाजी की है, जिस तरीके से पहले वो ओली पोप को छकाया, उसके बाद वो बेयरस्टो को पकाया और फिर आउट किया उन्होंने अपना, he was absolutely exceptional यार। ये बेन स्टोक्स को जिस तरीके से आउट किया, जिस तरीके से जैक क्रॉली को आउट किया, I mean he was absolutely stellar. तो कुलदीप यादव के प्रदर्शन को मैंने रखा नंबर छः पर। अब ये मेरी रैंकिंग थी, मेरी रेटिंग थी, आपकी क्या है? Please do let me know in the comment section कि भाई मुझे ये पसंद नहीं आया सर, आपने उल्टा नीचे कर दिया, और ये मैंने चुना है इस तरीके से द टॉप सिक्स परफॉर्मेंसेस। अब आप अपनी चुनिए और कमेंट सेक्शन को भर दीजिए, like share subscribe comment notification घंटी बजा दीजिए। वैसे इन्फॉर्मेशन और बहुत सारी चीज़ें तो बहुत सारी आ रही हैं, मस्ती मज़ा मैजिक करने वाली, जिसमें BCCI ने कुछ अनाउंस भी किया इनिशिएटिव, पथिराना की अवेलेबिलिटी पे थोड़ा सवाल है, मैथ्यू वेड की अवेलेबिलिटी पे सवाल है, there is plenty to discuss. अब IPL आने वाला है, उसकी चर्चा तो हम ज़रूर करेंगे, पर आज के लिए अभी के लिए इतना ही है। Thank you so much for watching.